सर, एक तरफ सोशल मीडिया पर बॉयकॉट Bollywood का ट्रेंड करना और वहीं दूसरी तरफ Adipurush जो film आई है इसको लेकर भी अब तमाम सवाल उठाए जा रहे हैं। एक तरफ कहा जा रहा है कि जो असलियत में रामायण है उसकी इंसल्ट की गई है, तो वहीं दूसरी तरफ Saif Ali Khan के किरदार को लेकर भी जनता जो है वो आज जिस तरीके से ट्रोल कर रही है, किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, film तो अभी किसी ने देखी नहीं है तो मुझे लगता है कि उस पर टिप्पणी करना तो शायद बहुत ज़्यादा जल्दबाजी हो जाएगी। और जहाँ तक film में Prabhas है तो मुझे लगता है कि शायद कुछ बेहतर की उम्मीद है। लेकिन हाँ, जो ये ख़ास तौर पर अगर हम बात करें, सैफ का जो लुक बनाया गया है ये रावण कहीं से नहीं है, ये आधुनिक युग का रावण है, ये खिलजी है, ये कौन है समझ में नहीं आ रहा। मुझे तो अलाउद्दीन खिलजी लग रहा है, ये ये कोई मुग़ल लग रहा है, कोई मुग़ल लुटेरा डकैत औरंगजेब टाइप का आदमी लग रहा है, रावण तो बिल्कुल नहीं लग रहा है। जहाँ तक बात रावण की है, महर्षि विश्वा का पुत्र जो रावण था वो अहंकारी था, वो लोभी था, वो लालची था, वो गलत था, लेकिन वो इस धरती का परम ज्ञानी महान पंडित भी था। उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि जब आप में अहंकार आया तो वो रावण जो है वो उसकी मौत हुई भगवान श्री राम के हाथ से। लेकिन महर्षि विश्वा का पुत्र, अगर हम ख़ास तौर पर रावण की बात करें तो एक बुद्धिमानी और मतलब बहुत ही पौरुष वाला व्यक्ति था। जहाँ तक बात इस पर्टिकुलर कैरेक्टर की है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि चाहे वो Saif Ali Khan हो या फिर जिसने भी ये काम किया है, उनका इतना ज़्यादा मतलब इतना ज़्यादा इंक्लिनेशन इस तरह के लुक्स के प्रति क्यों है? मतलब आपको ज़रूरी नहीं है वहाँ पर उसको खिलजी बनाना है, ज़रूरी नहीं है आपको इस, आप उसका पूरा लुक उठा कर देखिए, वो कहीं मैच ही नहीं करता। आपके, आपको रामायण के रेफरेंसेस लेने हैं, आप चाहे तो पुरानी रामायण महाभारत देख सकते हैं। आपको अगर मतलब कोई भी जो हमारे पुराने ग्रंथ हैं, जो हमारी हिस्ट्री है, अगर आप उसको सही से देखना चाहते हैं, सही से करना चाहते हैं, तो आप उसको बेहतर रिसर्च करिए। उस ज़माने में उनके कपड़े क्या रहे होंगे, उनका मुकुट क्या रहा होगा, वो किस तरह के वेशभूषा रखते होंगे, वो एक जगह का राजा था तो वो किस तरह का रहा होगा। मैं बिल्कुल नहीं कहता हूँ कि आपको क्रिएटिविटी करने की आवश्यकता नहीं है या आपको क्रिएटिविटी नहीं करनी चाहिए, लेकिन ख़ास तौर पर जब आप इस तरह की धार्मिक चीज़ों पर काम कर रहे हों या फिल्में बना रहे हों, जैसा मैंने पहले भी कहा था लास्ट टाइम कि जब इस तरह की चीज़ें आप कर रहे हो तो ये बेवकूफ़ियाँ नहीं होनी चाहिए। और जहाँ तक बात Saif Ali Khan की है, उनका अपना ही एक इंक्लिनेशन, उनके निजी जीवन में भी उनको मुगलों से बड़ा अथाह प्रेम है, चाहे वो उनके बच्चों के नाम का मामला रहा हो, चाहे वो तमाम चीज़ें रही हों, चाहे वो उनका ये कहना रहा हो कि मैं अपने बेटे का नाम राम तो नहीं रख सकता। वो एक अलग बात है कि इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम मुल्क, वहाँ पर रामायण होती है और वो खुद उसके कैरेक्टर्स करते हैं। लेकिन ख़ास तौर पर Saif Ali Khan अपने बेटे का नाम नहीं रख सकते राम, क्योंकि उनको वो बुरा लगता है, लेकिन वो तैमूर रख सकते हैं। तो जैसे करीना कहती हैं लाइक एम्परर्स। तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि आप इतना इतना ज़्यादा इंक्लिनेशन क्यों रखते हैं, चाहे वो मुग़ल वो हों जिन्होंने देश तोड़ा हो, चाहे वो ख़ास तौर पर एक पर्टिकुलर कम्युनिटी हो। मुझे लगता है इस तरह से नहीं करना चाहिए। और एक और भी बड़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि आप ये हिंदू धर्म का ग्रंथ है या फिर हिंदू धर्म की हिस्ट्री है, आप इसके साथ इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन क्या यही चीज़ आप किसी और के साथ कर सकते हैं? मुझे लगता है इस देश नहीं दुनिया में भी नहीं कर पाएंगे। तो मुझे लगता है उनको ये करने से पहले सोचना चाहिए।
सर, Adipurush को लेकर अगर विवाद की बात करें तो आज से ही नहीं बल्कि जब से इस film का पोस्टर और बात होना शुरू हुई थी तब से ही ये film विवाद में है। 2020 में Saif Ali Khan ने अपने ही किरदार को लेकर कहा था कि वो इस बार लोगों की जो विचार हैं उनको बदलने की कोशिश करेंगे कि रावण ने ये तमाम चीज़ें क्यों की, क्योंकि उनकी बहन की नाक काट दी गई थी, इस तरीके का बयान भी था। आज उन तमाम चीज़ों को लेकर भी बयान, ये जो फ-, film है Adipurush, ये भी विवादों में इसीलिए फंस रही।
देखिए, मुझे लगता है कि उसको, उसके कैरेक्टर को बेहतर करने की आवश्यकता है नहीं। ये देश अपने ग्रंथों को जिस तरीके से मानता समझता पड़ता है वो वैसा ही रहेगा। किसी भी व्यक्ति को, गलत व्यक्ति को बहुत बड़ा बनाने की आवश्यकता नहीं है। मैं कहता हूँ तमाम चीज़ें, अगर वो तो किताबें तो मैंने ऐसा सुना है कि Saif Ali Khan पढ़ते हैं, अगर पढ़ते हैं तो अपने आप इन चीज़ों में जाएँ। जहाँ तक हर चीज़ का तर्क है, जहाँ तक हर चीज़ है वो लिखी हुई है, तो आप उसमें बहुत ज़्यादा, पहली बात तो ये कि आप में उसमें कोई छवि बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप उसको पोर्ट्रे पर्दे पर करना भी चाहते हैं तो उसको एज it is करें। क्रिएटिविटी आप अपनी एक्टिंग में कर सकते हैं, तमाम तरह की चीज़ों में कर सकते हैं, लेकिन आप उसको एक गुड नोट पे या गुड लाइट में दिखाना चाहते हैं, मुझे लगता है इसको तो पूरा देश कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। जहाँ तक हम दशहरे की बात करें, बुराई पर अच्छाई की जीत की बात करें, उसके बाद फिर दिवाली करें, तो तमाम वो चीज़ें हैं। आप इस चीज़ को बदल कर कैसे कर सकते हैं, मुझे लगता है वो तो समझ से बाहर है। दूसरी बात ये भी है, हाँ, आप अपनी पर्सनल चीज़ें जो है उसमें डालना चाहते हैं या क्या करना चाहते हैं वो एक अलग विषय हो सकता है, बट मेरा ऐसा मानना है Adipurush में जिस तरह से एक, एक और भी चीज़ मैंने देखी है कि सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसका विरोध चल रहा है। जैसे ही सुबह से पोस्टर आया है Saif Ali Khan का, पूरा सोशल मीडिया फ्लडेड है कि ये इसका लुक नहीं होना चाहिए। और ये एक रियलिटी भी है। हम किसी भी धार्मिक कैरेक्टर में अच्छा हो या बुरा, फुहड़ता या फिर अपनी क्रिएटिविटी नहीं घुसा सकते, क्योंकि मसला धर्म का है। तो आप उसको एज it is play कीजिए। और जब आप इस तरह का सिनेमा बनाते हैं आपको बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा जो है ध्यान रखने की आवश्यकता है। जैसे आपने देखा होगा कि कहीं पर भी दुनिया में किसी और धर्म के प्रति आप तब कोई भी चीज़ करते हैं, सम्मान का भाव रखना एक अलग बात है, लेकिन अगर आप उसमें जो गलत कैरेक्टर है उसकी भी वेशभूषा को बदलेंगे या चीज़ों को करेंगे तो लोग रिलेट नहीं करेंगे। और होता क्या है कि सिनेमा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आजकल की जनरेशन के दिमाग में बिठाने के लिए तमाम चीज़ें। तो होता क्या है कि जो बच्चा आज पैदा होगा या उसको देखेगा, उसका तो पोर्ट्रेयल रावण का उसके दिमाग में यही होगा, लंबी दाढ़ी और बिल्कुल खिलजी टाइप का। मुझे लगता है ये नहीं होना चाहिए।
तरफ मैंने आपसे लास्ट टाइम भी ये सवाल किया था कि Bollywood जो है वो तैयारी कर रहा है 500 करोड़ रुपए में महाभारत बनाने की। आज अगर ये Adipurush आई है, जिस तरीके से रामायण पे बेस्ड है ये film, पर आज जिस तरीके से चीज़ें निकल कर सामने आ रही है तो कहीं ना कहीं जनता जो है वो मॉडर्न जिस तरीके से चीज़ें की जा रही हैं उन्हें नापसंद करती हुई नज़र आ रही है।
नहीं, मॉडर्न कीजिए, समय के साथ बदलना कोई बुराई नहीं है, आप अच्छे इफेक्ट्स डालिए, चीज़ें करिए, लेकिन मॉडर्न मतलब क्या है कि आप बेसिक एसेंस किसी चीज़ का नहीं छीन सकते हैं। एग्जाम्पल, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम, इमेजिन कीजिए उनको आप पोनीटेल बांध दें या फिर उनको एक दाढ़ी रख दें और उनको इस तरीके से पोर्ट्रे करें तो क्या वो एक्सेप्टेंस होगी? नहीं हो सकती। आप ऐसा नहीं कर सकते। जहाँ तक बात तमाम और चीज़ों की है, आपको इन चीज़ों के प्रति सजग रहना ही पड़ेगा। जहाँ तक महाभारत की बात है, मुझे लगता है एक बहुत ही बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है, शायद ही कोई बना पाए, और बनाए तो उसमें शायद ही गलतियाँ ना हो, वैसा संभव नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि आ, सबसे पहले तो आपको एक आ, इस तरह की फिल्म बनाने के लिए फ्री थिंकर होना बहुत ज़रूरी है। जब आप किसी चीज़ से इन्फ्लुएंस हैं तो आप कहीं ना कहीं हर हर कैरेक्टर में वो घुसाने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल, आपको याद होगा तानाजी फिल्म आई थी जिसमें Saif Ali Khan ने नेगेटिव किरदार निभाया था। वो एक मुगल का किरदार था और वो उसको वहाँ कहीं ना कहीं चीज़ें सूट कर रहा था, लेकिन वही कैरेक्टर इस फिल्म में कॉपी पेस्ट हो रहा है। यहाँ आप धर्म से डील कर रहे हो, यहाँ आप किसी की आस्था से डील कर रहे हो, यहाँ आप इस देश की संस्कृति कल्चर से डील कर रहे हो। यहाँ जिस तरीके से इस देश में मैंने, आपने या सभी ने, मुझे लगता है इस देश के हर एक बच्चे बच्चे ने रामायण और महाभारत ही देख देख कर बड़े हुए हैं वो लोग, वो उस चीज़ को रिलेट करते हैं, समझते हैं। अब आप उसमें छेड़खानी करके उसमें अपना ज्ञान घुसाने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं चलेगा। जहाँ तक बात स्पेशली मैं बात करूँ Saif Ali Khan की, मुझे लगता है कि शायद अभी फिल्म नहीं आई है तो कुछ भी कमेंट करना शायद गलत होगा, लेकिन इतना तय है कि वो इन्फ्लुएंस तो उस चीज़ों से हैं, मुगलों से, पुरानी चीज़ों से, और वो उन्होंने लगातार अपने बयानों में और तमाम तरह से चीज़ों चाहिए। ये हिंदुस्तान अब उन चीज़ों से निकल चुका है, वो एक शेल में, एक जोन में रहना चाहते हैं, वो रहें, लेकिन ये हिंदुस्तान नहीं रहेगा। और कृपया करके इस देश की संस्कृति को तोड़ फोड़ ना मचाएँ। कोशिश होगी और कोशिश करें और बेहतर रखें कि जैसा है एज it is रहने दें। अगर आप इसमें कुछ वैल्यू ऐड नहीं कर सकते, लोगों को बेहतर तरीके से इसको नहीं बता सकते, तो कम से कम इसको ख़राब तो ना करें।
सर, Bollywood की आज तमाम बड़ी फिल्मों का बॉयकॉट हो रहा है। आज Saif Ali Khan की अगर पिक्चर का पोस्टर आया है, यानी कि इसका Adipurush का, इससे पहले विक्रम वेधा जो है वो भी सिनेमा हॉल पे लगी है, उसमें भी Saif Ali Khan किरदार निभा रहे हैं। पर ये दोनों फिल्में जो हैं जनता दोनों का जमकर बहिष्कार कर रही है। और वहीं तमाम बड़े और कलाकारों की बात की जाए, करण जौहर, करीना कपूर, आलिया भट्ट, इन तमाम लोगों के बयान भी है और उन्होंने कहा कि हमें बॉयकॉट से फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आपको नहीं पसंद तो हमें मत देखिए। पर आज जो बॉयकॉट ट्रेंड है वो कहीं भी टूटता हुआ नज़र तो नहीं आ रहा है, जिस तरीके की कोशिश Bollywood की तरफ से की गई।
अब जनता जागी हुई है, आपको चीज़ें जनता के हिसाब से करनी पड़ेगी। मैं कहता हूँ एक ज़माने में ऑडियंस के सामने आपने इस देश में हर तरीके से अपमान किया एक धर्म का, आपने भगवान शिव को गलत Bad लाइट में दिखाया, उनके साथ अपमानित चीज़ों का इस्तेमाल किया, आपने माँ सीता को लेकर तमाम तरह की चीज़ें की, टिप्पणी की, भद्दी भद्दी गालियाँ और पता नहीं क्या क्या, और बहुत कुछ माँ दुर्गा को लेकर उन्होंने किस तरह के शब्द और किस तरह की फिल्में बनाई गई। आपने ये किया क्योंकि देश में सरकार कोई और थी, तमाम सरकारें अलग अलग थी, वो अपनी संस्कृति, अपने कल्चर और अपनी चीज़ों को लेकर शायद संजो नहीं पाई, और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और स्पीच के नाम पर किस तरीके से आपने इस देश को गालियाँ दी, इस देश के हिंदू धर्म और संस्कृति को गालियाँ दी। लेकिन आज इस बात को ये देश भी समझता है और हिंदू भी समझते हैं। तो ना आप उनकी भावनाओं से खेल सकते हैं और ना उनके खिलाफ, उनकी संस्कृति के खिलाफ गलत कर सकते हैं और ना एजेंडा चला सकते हैं। अगर आप में दम है और आप इतना ही फ्री स्पीच और एक्सप्रेशन की बात करते हैं तो जो बराबर के बाकी धर्म हैं उनके ऊपर ज़रा कुछ बना कर देखिए, दो मिनट में औकात समझ में आ जाएगी। मेरा मानना है ये सब नहीं होना चाहिए।
सर, आज पीआर जो है वो पूरी तरीके से फ्लॉप नजर आ रहा है जनता के बॉयकॉट के सामने।
मुझे लगता है पीआर 140 करोड़ ज़्यादा जनता से ज़्यादा पीआर किसका होगा? जब 140 करोड़ लोग आपकी नफ़रत से, आपसे नफ़रत करने लगेंगे, जब 140 करोड़ लोग अपने धर्म को लेकर सजग हो जाएंगे, जब ये पूरा देश आपके खिलाफ खड़ा हो जाएगा जिन्होंने आपको कलाकार एक्टर्स बनाया, जब ये पूरा देश आपसे नफ़रत करने लगेगा, जब ये पूरा देश इस बात को समझने लगेगा कि आप इस देश की संस्कृति को तोड़ रहे हैं, जब ये पूरा देश इस बात को समझने लगेगा कि किस तरीके से सिर्फ एक ही धर्म को टारगेट करके उसके खिलाफ फिल्में बनाई जा रही हैं, जब ये पूरा देश इस बात को जानता है, मानता है और अब समझता है, तो आप पीआर में 100 क्या 1000 करोड़ लगा दो, वो भी बर्बादी होना है, क्योंकि जनता लोगों से और जो देश के लोग हैं उनसे बढ़कर कोई पीआर नहीं है। किसी आदमी ने आपकी हरकतों को देख के, आपकी बातों को देखकर, आपकी बयानों को देखकर, आपकी फिल्मों को देखकर, आपके बच्चों के नामों को देखकर, तमाम चीज़ों को देखकर एक राय बनाई है। अब उस राय को कोई पीआर नहीं तोड़ सकती, क्योंकि वो आप ही के बयानों पर बनी है। वो यूट्यूब में जाकर देखेंगे तो सारे वो बयान वहाँ पर है ना। तो मुझे लगता है पीआर वीआर से कोई काम होने वाला है नहीं। आपको सही सकारात्मक पॉजिटिव सिनेमा बनाना पड़ेगा। लोग अपने आप थिएटर पर गए हैं, आज तक भी तो गए हैं, आप बेहतर फिल्में बनाइए। मैं मानता हूं कि तमाम तरह की चीज़ों के बाद इस देश में आज भी अगर थ्री इडियट्स शायद मुझे लगता है कि रिलीज़ हो जाए तो शायद लोग उसको देखना पसंद करेंगे। वो अलग बात है कि आमिर खान के आज के बयानों की वजह से थोड़ा लोग किनारा करें, लेकिन क्रिएटिव सिनेमा। तो मेरा सिर्फ इतना मानना है कि आपको चीज़ें बेहतर करनी पड़ेगी अगर आप चाहते हैं कि इस देश की जनता आपको देखे और सबके धर्मों का, सबके फेथ का, सबकी वेशभूषा का, हर चीज़ का सम्मान करते हुए आपको क्रिएटिविटी करनी पड़ेगी। जहां आप थोड़ा सा भी नेगेटिव जाएंगे लोग बाइकआउट करेंगे।
धन्यवाद सर।